हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार आप सभी का फिर से डिजिटल तैयारी यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Chetan Pareek. R S Agarwal solve कर रहे हैं हिंदी वाला वर्जन। इसमें हमने एलसीएम एचसीएफ शुरू कर दिया था। पांचवा पार्ट हम शुरू करेंगे, अब तक चार पार्ट हमने कर लिए हैं। जरूर देखना चारों पार्ट, अगर चारों पार्ट बिना देखे पांच पाओगे तो आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आ सकती है। ठीक है, शुरू करेंगे हमारे इस पार्ट को एक एक सवाल जैसा आप हमेशा करते हैं ट्राई, तो वो करना ही है आपको। ठीक है, ये आ गया हमारा इस वीडियो का पहला सवाल और यूं देखा जाए तो thirty two thirty two number question क्या कह रहा है, दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक का योग 680 है। एलसीएम और एचसीएफ का योग आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, 680 है। यदि लघुत्तम समापवर्तक महत्तम समापवर्तक का चौरासी गुणा है तथा एक संख्या छप्पन है तो दूसरी संख्या क्या है, ये आपको ज्ञात करना है। आई बात समझ में? खूब सारी इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है। सवाल कह रहा है एचसीएफ और एलसीएम इनका योग कितना है, तो इनका योग है 680। ठीक है, और यहां पर देखा जाए ये कह रहा है एलसीएम एचसीएफ का चौरासी गुणा है, एलसीएम चौरासी गुणा है एचसीएफ का। ठीक है, इसके अलावा एक संख्या आपको दे रखी है, फर्स्ट नंबर कितना दे रखा है, 56। आपको फाइंड करना है सेकंड नंबर। देखो खूब सारे तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। एक तरीका तो है कि आप इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करो और एलसीएम और एचसीएफ के इंडिविजुअल वैल्यू निकाल लो। ठीक है, इसके अलावा पहली संख्या आपके पास पड़ी है तो फिर हम वो फॉर्मूला लगा देंगे जो हमने प्रीवियस पार्ट्स में देखे हैं। कौन सा वाला formula, LCM into HCF is equal to पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, वो वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो सेकंड संख्या मिल जाएगी। इसके अलावा दूसरा है ऑप्शन की हेल्प भी आप ले सकते हो। ठीक है, तो हम करते हैं हमारे मेथड से करते हैं। एलसीएम की वैल्यू 85 एचसीएफ जब मैं यहाँ पर रखूंगा तो 85 और 1 कितने हो गए, 84 और 1 कितने हो गए, 85 एचसीएफ। ये किसके बराबर हो गया, 680 के। ये पिचासी लगा लो डिवाइड में, तो एचसीएफ कितना आ गया यहाँ से 680 बट्टा पिचासी। देखो यहाँ तक क्लियर है। इसको अब सॉल्व करना है, 17 से काट लो पांच बार में, 17 से काट लिया 40 बार में, फाइनली ये कितना कट गया आठ बार में, चालीस बटा पांच कितना हो गया, आठ हो गया। यानी यहाँ से एचसीएफ आपको कितना मिल गया, आठ मिल गया। अगर एचसीएफ आठ है ये उस तरफ भेज दो तो आपको एलसीएम मिल जाएगा, कितना मिलेगा, सिक्स सेवन टू। भाई छह सौ अस्सी में से आठ घटाओगे तो कितना आ गया, सिक्स सेवन और टू। चलो एलसीएम मिल गया, एचसीएफ मिल गया, पहली संख्या मिल गई, अब दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। तो HCF into LCM is equal to पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या जो आपको ज्ञात करनी है। इसको सॉल्व कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो कितना हो गया देखो, आठ सौ सत्ती छप्पन और सात से अगर मैं इसको काटूं तो नौ बार में कट रहा है तिरसठ तक, चार अगर आगे भेज दूं तो छह बार में कट रहा है। तो यहाँ से सेकंड नंबर हमारा क्या आ रहा है, नाइन्टी सिक्स आ रहा है। क्लियर है, छिन्नू, यानी ऑप्शन सी हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल है देखो थर्टी टू नंबर क्वेश्चन। <clears throat> ये हमें कह रहा है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक है 120 है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या इन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक नहीं हो सकता? देखो, आपको इसने क्या दे दिया है? एलसीएम दे दिया है, ठीक है? इसने दे दिया है आपको एलसीएम। सवाल कह रहा है कि कौन सी संख्या एचसीएफ नहीं हो सकती है? देखो, अगर आपने प्रीवियस पार्ट देखे हैं तो वहाँ पर मैंने आपको एक चीज सिखाई थी, क्या सिखाया था कि एलसीएम के अंदर एचसीएफ एक बार अवेलेबल होता है। जैसे मैं बात करता हूं, आपके सामने दो संख्या लेता हूं, पंद्रह और पच्चीस, ठीक है? मैं अगर आपको कहूं कि इसका एचसीएफ बताओ तो आप मुझे बता दोगे पांच है, ठीक है? मैं अगर आपको बोलता हूं मुझे एचसीएफ एलसीएम बताओ आप, तो एलसीएम भी आप मुझे बता दोगे, आप बताओगे पिचहत्तर, ठीक है? आप एक चीज देखोगे कि जब मैं इस पिचहत्तर के दो टुकड़े करूंगा, पंद्रह इंटू पांच लिखूंगा, तो आप देखोगे कि एचसीएफ जो है एलसीएम के अंदर अवेलेबल है, ये रहा पांच, है नहीं है? एलसीएम एचसीएफ जो है वो एलसीएम के अंदर अवेलेबल है। इसका मतलब हमेशा ध्यान रखना है आपको, एचसीएफ जो है एलसीएम के अंदर एक बार अवेलेबल होता ही होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप इसके भी टुकड़े करोगे, ठीक है, तो जो टुकड़े होंगे उसमें से ही आपको एचसीएफ बनने वाला है, आपका एचसीएफ वहीं से बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे चारों ऑप्शन हैं तो कौन सा एचसीएफ नहीं हो सकता जो इसको डिवाइड नहीं कर पाएगा। आई बात समझ में? तो अगर मैं बात करूं 35 की, तो 35 का भाग अगर आप 120 में लगाओगे, देखो डिवाइड जाएगा ही नहीं, इसका मतलब 35 हमारा आंसर है। बाकी 24 तो डिवाइड कर रहा है, तो ये तो नहीं लगाना टिक, 12 भी डिवाइड कर रहा है और 8 भी डिवाइड कर रहा है, ये भी नहीं लगाना। आपको बोला है महत्तम समापवर्तक कौन सा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, इस पर थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। तो 35 का डिवाइड नहीं लगा सकता, इसका मतलब 35 तो हो ही नहीं सकता, बाकी कुछ भी पॉसिबल है, हो सकता, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है, आपको जब संख्या देगा ना तो ही आप एग्जैक्ट पता लगा पाओगे कि वो क्या है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखो, चौंतीस नंबर सवाल। चौंतीस नंबर हमें कह रहा है कि ऐसी संख्याओं के कितने जोड़े होंगे जिनका महत्तम समापवर्तक 16 है तथा लघुत्तम समापवर्तक कितना है, 136 है। आपको एच सी एफ 16 दे रहा है, आपको एल सी एम कितना दे रहा है, ये दे रहा है 136। और आपको यहाँ पे पूछा है कि कितने जोड़े ऐसे संभव है इस कंडीशन के लिए। तो देखो यहाँ पे अगर एच सी एफ 16 है, इसका मतलब क्या हुआ कि 16 दोनों ही संख्या के अंदर अवेलेबल होगा, ठीक है, 16 दोनों ही संख्या के अंदर अवेलेबल है। जोड़ों की बात कर रहे हैं ना, मतलब दो संख्या है तो दोनों के अंदर 16 तो अवेलेबल होगा ही होगा। इसके अलावा 136 के अंदर अगर मैं 16 का डिवाइड लगाऊं, ठीक है, 180 के अंदर मैं 16 का अगर डिवाइड लगाऊं तो कितनी बार में डिवाइड जा रहा है देखो, तो यहाँ से अगर हम देखें पूरा पूरा तो जा ही नहीं रहा है शायद, एक बार अप्रोक्सीमेट काट के देखते हैं, पहले दो से काटते हैं, चलो छह से काटा, फिर आठ से काट लिया, चार या सॉरी दो से, उसके बाद इसको दो से काटा तो आठ बार में कट गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक चीज नोट करोगे, सिक्सटी एट अपॉन एट आ रहा है, यहाँ पे चार से काट लो सत्रह मिल गया, यहाँ पे चार से काट लो कितना मिल गया, दो मिल गया, यानी आपको क्या मिल रहा है, सत्रह बटा दो मिल रहा है। क्या मिल रहा है, सत्रह बटा दो, फ्रैक्शन में चीज आ रही है, ठीक है। अब अगर फ्रैक्शन में चीज आ रही है तो इसका अगर अपन फैक्टर भी लें तो आप ऐसा कर सकते हो, एक तो सत्रह इंटू एक बटा दो, और क्या पॉसिबल है, और तो कुछ पॉसिबल नहीं है। या आप ऐसा लिख सकते हो ज्यादा से ज्यादा सत्रह बटा दो इंटू एक। और कुछ? इसके अलावा कोई टुकड़े हो सकते हैं क्या सत्रह बटा दो के? अगर आप टुकड़े लिखना चाहो। इसके अलावा तो कुछ है नहीं। तो वन बाई वन हम दोनों ही ट्राई करके देखते हैं क्या होता है। देखो, यहाँ पर अगर मैं सत्रह लिखूं, यहाँ पर अगर मैं वन बाई टू लिखूं तो हमारे पास दो संख्याएँ क्या बन, बनकर आएगी? एक तो है सोलह इंटू सत्रह गुणा कराने की ज़रूरत नहीं है, और इसको तो कर ही लेते हैं यहाँ पर कितना आ गया आठ। पहला जोड़ा ये आ रहा है, ठीक है? अब दूसरा जोड़ा क्या है? सत्रह बटा दो इसके साथ गुणा कराओगे तो बटा दो से कट जाएगा आठ बार में, क्या मिलेगा? आठ इंटू सत्रह। और एक जब यहाँ पे लिखोगे सोलह इंटू एक कितना आया सोलह। आपको दो जोड़े मिल रहे हैं, लेकिन आप वापस एक बार क्रॉस वेरीफाई ज़रूर करो, क्योंकि फ्रैक्शन है ना, फ्रैक्शन में कई बार हो सकता है गड़बड़ हो जाए हमारे कैलकुलेशन में भी। तो आप वापस क्रॉस वेरीफाई ज़रूर करें कि क्या इन दोनों का एचसीएफ सही में अठारह सोलह आ भी रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है? और इन दोनों का एचसीएफ क्या सोलह आ भी रहा है नहीं आ रहा तो आप नोट करोगे दोनों में ही एचसीएफ सोलह नहीं मिल रहा। देखो एचसीएफ का मतलब क्या है? हाईएस्ट नंबर जो दोनों ही संख्याओं को डिवाइड करे। तो सोलह इसको तो डिवाइड कर लेगा, लेकिन इसको नहीं कर पाएगा। इसका मतलब ये जोड़ा आपको काउंट करना ही नहीं है, आपने गलत जोड़ा बना लिया। आई बात समझ में? इसके बाद अगर मैं इसको देखूँ तो इसमें सोलह का डिवाइड जा रहा है, लेकिन इसमें नहीं जा रहा है, इसका मतलब ये भी नहीं होगा हमारा आंसर। यानी ऐसा कोई जोड़ा संभव नहीं है। आई बात समझ तो इस तरीके से थोड़ा सा सोचना है, इसलिए मैंने आपको पहले ही पार्ट में कहा था कि इस चैप्टर को आप रट के कभी भी नहीं कर सकते, आपको थोड़ा इसको इमेजिन करना पड़ेगा, थोड़ा इसमें फील लेनी पड़ेगी, इस चैप्टर के अंदर घुसना पड़ेगा, तो ये चीजें आपको अच्छी तरीके से क्लियर होगी। आई बात समझ में? तो यहाँ पर हम क्या टिक लगा देंगे, इनमें से कोई नहीं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला है, इनमें से कोई नहीं, सॉरी उसमें पिछले में होगा कोई नहीं, मतलब इनमें से कोई नहीं, नहीं है। पैंतीस नंबर सवाल है हमारा, कह रहा है कि 306 और छह सौ सत्तावन का एचसीएफ अगर 9 है तो एलसीएम कितना होगा? बहुत सिंपल सवाल है। तो पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या is equal to HCF into LCM. ये खत्म करो इस सवाल। अब इसको सॉल्व करना है और एलसीएम निकालना है, ये काम मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। फटाफट देख लो, नौ से काट लो और जो भी मिले उसका गुणा कर लो और उसको टिक लगा लो। क्लियर है? कैलकुलेशन वाला पार्ट आपके ऊपर है, क्या है इसका आंसर कमेंट में जाए, वीडियो कैसा लग रहा है, कंटेंट कैसा लग रहा है वो भी लिखे, साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर क्या है तो क्वेश्चन नंबर लगा के आंसर लिखें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो थर्टी सिक्स नंबर, ये हमें कह रहा है वह न्यूनतम पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी जो 12, 15 और 25 से पूर्णतया विभक्त। ठीक है, पूर्ण वर्ग संख्या होनी चाहिए, पहली चीज तो यह है, और 12, 15 और 25 तीनों से पूर्णतः विभक्त होनी चाहिए। तो देखो 1300 तो हमारा आंसर हो ही नहीं सकता क्योंकि 1300 पूर्ण वर्ग है ही नहीं अपने आप में। क्लियर है? बाकी ये 20 का स्क्वायर है, ये 30 का स्क्वायर है, ये 40 का स्क्वायर है, ये सारे पूर्ण वर्ग है। क्लियर है यहाँ तक? और आगे क्या बोला है, न्यूनतम पूर्ण वर्ग सबसे छोटा होना चाहिए। तो आप क्या करो, वन बाई वन छोटी संख्या से शुरुआत करो और डिवाइड करो। ऑप्शन पकड़ो आप तो सीधा, इसमें ऑप्शन सबसे बेस्ट है।
तो अगर आप बारह देखते हो, बारह का डिवाइड लगाओ इसमें। चार सौ में बारह का डिवाइड जा रहा है क्या? नहीं जा रहा, हटा लो, ये आंसर नहीं हो सकता। इस पे आओ। क्या इसमें बारह का भाग जा रहा है क्या? तो आप देखोगे चौरासी तक तो चला गया था। ठीक है, चौरासी तक चला जाएगा। छह आगे भेजोगे तो बिल्कुल चला जाएगा पाँच बार। सही है, चौरासी तक तो चला गया था सात बार में और उसके बाद पाँच बार में। तो इसके अंदर डिवाइड जा रहा है बिल्कुल बारह का, पंद्रह का भी जाएगा और पच्चीस का भी जाएगा। इसका मतलब ये हमारा आंसर है, इसको आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। मान लो इसमें डिवाइड चला भी जाए तो भी हमारा आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको न्यूनतम संख्या बोला है। आई बात समझ में? तो ऐसे सवालों को दस सेकंड से भी कम समय में आपको एग्ज़ाम में सॉल्व करने हैं। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आप ज़रूर कर लोगे एग्ज़ाम में। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सैंतीस नंबर सवाल को देख लेते हैं। बैंकिंग का ये सवाल 2010 में क्या कह रहा है? कि वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे आठ, दस या फिर बारह से विभक्त करने पर प्रत्येक दशा में सात आए? शेषफल के रूप में कितना है? सात आए। अब इसको करने के भी खूब सारे तरीके हैं। आप चाहो तो एलसीएम एचसीएफ वाला कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पर ऑप्शन से भी कर सकते हो। तो ऑप्शन जब हमारे पास अवेलेबल है तो हम क्यों इतना जाएँ डेप्थ में? सीधे ही आंसर लगाओ, डिवाइड करो। एक सौ सत्ताईस के अंदर आप डिवाइड लगाओ आठ का, ठीक है? तो एक बार में चला गया आठ तक, ठीक है? चार और यहाँ पे सैंतालीस बचा। आप देखोगे पाँच तक चला गया, बिल्कुल पीछे रिमाइंडर चालीस यहाँ पे आ गया ना पाँच बार में, रिमाइंडर पीछे ज़रूर सात आ गया, तो बिल्कुल आ गया। दस का लगाओगे तो एक सौ बीस तक चला जाएगा, बिल्कुल सात शेषफल आ रहा है। बारह का डिवाइड लगाओगे तो भी एक सौ बीस तक चला गया, इसका मतलब सात शेषफल आ रहा है। मतलब क्या हुआ कि एक सौ सत्ताईस करेक्ट आंसर है। बाकी के आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी के आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि न्यूनतम संख्या बोली है। अब यहाँ पर एक डाउट ज़रूर रह सकता है कि सर इनमें से कोई नहीं भी तो पॉसिबल है, क्योंकि एक सौ सत्ताईस से छोटी संख्या भी तो कोई ना कोई हो सकती है। अभी ज़रूरी नहीं है कि हो, लेकिन हो भी तो सकती है। तो इसके लिए फिर आपको मेथड का आना भी ज़रूरी है। तो मैंने ऑप्शन से कैसे करना है वो बता दिया आपको। अब एक बार हमारे मेथड से भी कंफर्म कर लेते हैं कि एक सौ सत्ताईस से कोई दूसरी संख्या ना हो, फिर गलती से इनमें से कोई नहीं टिक हो जाएगा। आई बात समझ में? तो देख लेते हैं। आठ, दस और बारह, अगर इनमें से विभक्त है संख्या, अगर इनमें से विभक्त है संख्या, तो आप क्या करो, आप इन सब का लो एलसीएम, आप लो इन सब का एलसीएम एक बार के लिए। कितना आ रहा है देखो इन सब का एलसीएम, तो बारह बारह देखो एलसीएम निकालने के लिए खूब सारे तरीके मैंने बताए थे। एक तरीका था उसमें से बारह का सबसे बड़ी संख्या जो है ना उसका पहाड़ा पढ़ना शुरू कर दो और तब तक पढ़ते जाओ जब तक सबका भाग नहीं चला जाता। तो बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस में इसका नहीं जाता, छत्तीस में इसका नहीं जाता। मतलब आप देखोगे एक सौ बीस तक पहुँच जाओगे आप, एक सौ बीस तक जाओगे ना तब आपका ये दस और आठ का दोनों का चला जाएगा। और बाकी बेसिक तरीका तो है ही एलसीएम निकालने का, और, और भी एक तरीका है जो हमने पहले पार्ट में देख लिया है। तो 120 आ गया हमारा एलसीएम। इसका मतलब ये हुआ कि 120 तो न्यूनतम है वो संख्या, मतलब कम से कम 120 तो है ही है, पूरी पूरी तरीके से डिवाइड होगी वो। इसके अंदर सात शेषफल भी तो चाहिए आपको, तो सात जोड़ लो।
कितना आ गया? एक सौ सत्ताईस आ गया। आई बात समझ में? अब संख्या है तो और भी खूब सारी हो सकती है, जैसे दो सौ सैंतालीस भी है, एक सौ बीस इंटू दो दो सौ चालीस प्लस सात कर लो, दो सौ सैंतालीस भी है, लेकिन वो न्यूनतम नहीं है। आई बात समझ में? तो इस केस में फिर हमारा आंसर क्या लगाएँगे हम? एक सौ सत्ताईस से ही है, इनमें से कोई नहीं की तरफ़ जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा एलसीएम खुद ही 120 तो आ रहा है, इसमें सात अभी तो और जोड़ेंगे तो इससे कम का तो फिर चांस ही नहीं है, तो एक सौ सत्ताईस बिल्कुल करेक्ट। तो ऑप्शन से भी देख लिया, मेथड से भी देख लिया, I hope अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया दोनों ही मेथड आपको। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देख लेते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, देखो ये कह रहा है हमें कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसमें 11 घटाने पर प्राप्त शेषफल केवल इसमें से प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित हो, मतलब केवल नहीं, इन सब में से पूर्णतः विभाजित हो। ये कह रहा है कि कौन सी संख्या है जिसको आप 11 से घटाओ और इन सबसे विभाजित कर सकते हो 11 से घटाने के बाद में। तो वही चीज करेंगे हम तो। एक तरीका तो ऑप्शन वाला है, लेकिन यहाँ पे देखोगे आप ऑप्शन बड़े बड़े हैं, कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑप्शन से बिल्कुल हो जाएगा, लेकिन ऑप्शन थोड़े बड़े हैं, हो सकता है टाइम लग जाए। तो फिर दूसरा तरीका क्या है, चौदह, पंद्रह, इक्कीस और बत्तीस और कितना लिखा है, सिक्सटी लिखा है, इन सबका आप ले लो एलसीएम एक बार के लिए, ठीक है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल ले लो। भाई अगर कोई संख्या आपको ऐसी चाहिए जिसमें सबका डिवाइड जाए तो आप तो पहले न्यूनतम संख्या निकाल लो वो, और वो क्या कहलाता है, एलसीएम में तो कहलाता है जिसके अंदर दी हुई सारी संख्याओं का भाग चला जाए। इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, एलसीएम निकाल रहा हूँ पहले। तो एक बार मैं लिखता हूँ सात, और सात से जो जो कट रहा है वो काट दो, सात से जो जो कट रहा है वो काट दो, काट दिया। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में दो से काटा, ये दो से काटा और ये दो से काटा, यहाँ पे लिख दिया दो। फिर तीन देख लेते हैं, तीन से पाँच बार में ये तीन से कट गया, ये तीन से कट गया। फिर पाँच ले लो, ये कट गया, ये कट गया। फिर दो ले लो और फिर लास्ट में आठ बचेगा तो आठ भी ले लो, यानी फाइनली सोलह ले लिया हमने। ये क्या मिल गया आपको, एलसीएम मिल गया, ठीक है। तो सोलह पंजे अस्सी हो गया, अस्सी इंटू तीन दो सौ चालीस, दो सौ चालीस इंटू तीन, सॉरी दो सौ चालीस इंटू दो कितना हो गया, चार सौ अस्सी, और इंटू कर लेंगे हम लास्ट में ये वाला सात, कितना हो गया, यहाँ पर आएगा जीरो, उसके बाद सातों आठ छप्पन, यहाँ पर आ गया पाँच, अट्ठाईस और पाँच कितने हो गए तैंतीस। यानी हमारा एलसीएम कितना आ रहा है, देखो एलसीएम आ रहा है तैंतीस साठ, मतलब न्यूनतम इतनी तो संख्या होगी होगी। इसमें इन दी हुई सारी संख्याओं का डिवाइड चला जाएगा, लेकिन आपको सवाल बोल रहा है कि पूरा डिवाइड नहीं लगाना है, आप तो डिवाइड लगाने के बाद में शेष फल ग्यारह आना चाहिए, ये बताओ आप। तो इसके अंदर ग्यारह जोड़ लो आप, इसके अंदर ग्यारह जोड़ लो, तो फिर कितना हो गया तैंतीस इकहत्तर, कितना हो गया तैंतीस इकहत्तर। भाई तैंतीस सौ साठ में ग्यारह जोड़ लोगे तो कितना हो गया तैंतीस सौ इकहत्तर हो गया। तैंतीस सौ इकहत्तर के अंदर आप देख लो, भले आप इन सब का भाग लगा के देख सकते हो, भाग लगाओगे तो भाग पूरा पूरा तो चला जाएगा, लेकिन लास्ट में ग्यारह शेष फल जरूर देगा, और वही तो आपको चाहिए था।
आई बात समझ में? तो ऑप्शन सी क्या होगा हमारा? करेक्ट आंसर होगा। तो ये है हमारा बेसिक तरीका। आप ऑप्शन सी भी कर सकते हो। क्लियर है? ये ध्यान रखना है एलसीएम क्यों लिया? बच्चों को यही डाउट रहता है एलसीएम एचसीएफ के सवाल में कि कहाँ पर एलसीएम ले, कहाँ पर एचसीएफ ले, पता ही नहीं चलता है। तो ये केवल उन्हीं को पता चलेगा जिनको, जिन्होंने एलसीएम और एचसीएफ को फील लेकर समझा है। जैसा मैं पार्ट वन से कह रहा हूँ, मैंने कहा इस चैप्टर को रटना नहीं है, इस चैप्टर के फॉर्मूले याद नहीं करना है, इस चैप्टर को दिमाग में बैठाना है, अंदर ही अंदर घुस जाना चाहिए। आई बात समझ में? तो जब यहाँ पर मुझे पता चला कि एक ऐसी संख्या चाहिए जो सबसे छोटी हो और जिसमें सबका भाग चला जाएगा, तो फिर वो तो एलसीएम में तो होता है ऐसा। आई बात समझ में? तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ part one, part two, part three वहाँ से शुरू से देखें, और हो सके तो मेरी बेसिक क्लास जो एलसीएम एचसीएफ मैंने कराया वो भी जरूर देखें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखें क्या कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसमें नौ जोड़ने पर इन सबसे विभक्त हो जाए संख्या। वही सवाल है, बस इस बार घटा घटाने की जगह जोड़ने दे दिया, बाकी वही टाइप है सेम। तो एक तरीका तो वही ऑप्शन तो है ही है, लेकिन हम करते हैं बेसिक से, ऑप्शन से तो हर कोई कर लेगा। ठीक है, अपन चलते हैं बेसिक से। तो देखो हमारे पास ये संख्याएं दे रखी। अब अगर वह छोटी से छोटी संख्या चाहिए, पहले तो आप ऐसे सवाल में ये नौ जोड़ना नौ घटाना एक बार इसको भूल जाओ, आप तो वह संख्या निकालो छोटे से छोटी जिसमें सबका भाग चला जाए, और वो क्या कहलाता है, एलसीएम में तो कहलाता है। यानी इनडायरेक्टली हमें करना क्या है यहाँ पर, यहाँ पर हमें एलसीएम फाइंड करो। तो एलसीएम फाइंड करते हैं। देखो अगर मैं आठ लिखता हूँ, ठीक है, तो आठ लिखने पर ये तीन बार में कट गया, आठ से ये चार बार में कट गया, आठ का भाग इसमें पूरा तो नहीं जा रहा लेकिन चार का जरूर जा रहा है इसमें, ठीक है, चार का जरूर जा रहा है, तो चार का लगा लो, कितना आएगा नौ, और आठ तो सत्ती छप्पन हो गया, यहाँ पर आठ सत्ती छप्पन और चौपन में तो पूरा पूरा तो डिवाइड जा नहीं रहा, लेकिन चार का जा सकता है या चार का नहीं जा रहा, दो का तो जा रहा है, तो दो का लगा लो, ये हो गया सत्ताईस। आई बात समझ भाई, आठ अगर मैंने यहाँ पर लिखा है तो आठ के अंदर जो जो चीजें छुपी है, जो इनको आठ को, आठ इनको पूरा डिवाइड तो नहीं कर पाया, लेकिन आठ के अंदर जो चीजें छुपी है जैसे चार और दो, ये तो इनको काट रहा है, वो तो काटे। आगे बढ़ते हैं, आगे अगर मैं लिखूं नौ, तो नौ लिखा तो ये तीन अपने आप इसमें कंसिडर हो गया है, ठीक है, नौ इसमें से गया, नौ इसमें से गया, तीन। ये फास्ट चीजें हैं, फास्ट करने के लिए ऐसा करोगे तो ज्यादा सही रहेगा। उसके बाद में यहाँ पे लिख लो चार, यहाँ पे लिख लो तीन, ये चार और तीन बचा है ना, ये सारा ही हमने कवर कर लिया। उससे तो बेहतर है जो अपन छोटी क्लास में करते थे ऐसा करके, ये वाला कोई प्रॉब्लम नहीं, ऐसा करो तो भी, लेकिन थोड़ा टाइम ले लेता है। यहाँ पर थोड़ा आपको एक दो स्टेप स्किप कर सकते हो और जल्दी होने के चांसेस रहते हैं। तो कितना हो गया, आठ आठ चौसठ, आठ नौ बहत्तर, और चार इंटू तीन कितना हो गया बारह, इसका गुणा करा लो, बारह दूना चौबीस, यहाँ पर आ गया दो, और ये कितना हो गया बारह सत्ते चौरासी, और दो कितने हो गए छियासी।
ठीक है? तो कितना आ गई हमारी संख्या, कितनी आ गई? आठ सौ चौसठ। ठीक है? आठ सौ चौसठ क्या है हमारा एलसीएम? आठ सौ चौसठ हमारा एलसीएम है मतलब इसके अंदर इन सब का डिवाइड चला जाएगा। लेकिन आपको वो संख्या नहीं चाहिए, आपको तो चाहिए कि एक ऐसी संख्या बताओ जिसमें नौ जोड़ने पर पूरा पूरा डिवाइड जाए। आई बात समझ में? तो नौ जोड़ने पर चाहिए तो इसमें से आप नौ घटा लो पहले। तो नौ घटाओ, देखो एक बार क्या मिल रहा है। तो ये मिल रहा है आठ सौ पचपन। तो आठ सौ पचपन एक ऐसी संख्या है जिसमें आप इस बार नौ जोड़ोगे तो आपको एक ऐसी संख्या मिलेगी जिसमें इन सबका भाग चला जाएगा। आई बात समझ में? तो हमारा आंसर क्या होगा? आठ सौ पचपन होगा। आठ सौ पचपन यानी ऑप्शन बी। क्लियर है? अब यहाँ पे रटोगे नहीं, कई टीचर होते हैं जो रटा देते हैं कि भैया जोड़ना लिखा हो तो आप घटाकर आंसर निकाल दो, घटाना लिखा हो तो जोड़कर आंसर निकाल दो, ये कर सकते हो, लेकिन नहीं रटना है, समझने की कोशिश करो। ठीक है? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है चालीस नंबर, ये हमें कह रहा है कि वह छोटे से छोटा सात का गुणज क्या होगा? सात का गुणज चाहिए एक तो, और एक छोटे से छोटा होना चाहिए जिसे इन सबसे भाग देने पर प्रत्येक दशा में चार जो है शेषफल आए है। ठीक है, चार जो है शेषफल आना ही चाहिए इन सबसे भाग देने पर। तो फिर से वही बात है, आप ऑप्शन भी पकड़ सकते हो और आप चाहो तो मेथड भी लगा सकते हो। इस बार देखो ऑप्शन चुनना ज्यादा सही है। क्यों ज्यादा सही है? क्योंकि छोटे छोटे से ऑप्शन है, गुणा भाग करना आसान है। आई बात समझ में? अब यहाँ पर आप अगर अपने बेसिक से जाओगे ना, जैसे ये वाला कॉन्सेप्ट है, ये वाला, या फिर इससे पहले जो हमने सवाल किया था एलसीएम, ये इस तरीके से, तो लंबा पड़ेगा, इतना क्यों करना। आई बात समझ में? पहले हम एलसीएम निकालेंगे, फिर घटाएँगे, फिर जोड़ेंगे, जो भी है सवाल की रिक्वायरमेंट, क्यों करें हम इतना? ऑप्शन है हमारे पास, सात का गुणज होना चाहिए, सबसे पहली चीज तो ये है, सात का गुणज होना चाहिए, और शेष फल कितना होना चाहिए? शेष फल होना चाहिए चार। अब देखो वह छोटे से छोटा सात का गुणज क्या होगा, तो देखो क्या ये सात का गुणज है? नहीं है, मतलब ये तो आपका आंसर है ही नहीं। क्या ये सात का गुणज है क्या? नहीं है, हटा लो, ये भी हमारा आंसर नहीं है। क्या ये सात का गुणज है? आ, सात का गुणज नहीं है, ये भी हटा लो। क्या ये है सात का गुणज? इसको चेक कर लो, बिल्कुल है। आई बात समझ में? मतलब आपको ये सारा कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, अगर आप ऑप्शन पे चले गए, आपने अगर स्मार्ट वर्क कर लिया, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? आप चाहो तो इन सबका डिवाइड भी लगा के देख सकते हो, आपको शेषफल चार मिल जाएगा। आई बात समझ में? तो अच्छी तरीके से आपको सारे सवाल समझ में आ रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं, देखो अगला सवाल क्या है, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे पाँच, छह, आठ, नौ और बारह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में एक शेषफल आए, परंतु तेरह से पूर्णतः विभक्त हो। तेरह से पूर्णतः विभक्त होनी चाहिए वो संख्या, ये आपको ज्ञात करनी। तो भाई तेरह से विभक्त होनी चाहिए तो आप तो डायरेक्ट ऑप्शन पकड़ो, कुछ ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट हो जाएँगे जो तेरह से भाग ही नहीं जा पा रहा है जिसमें। इसमें देखो तेरह दूना छब्बीस छब्बीस तक चला गया। दस अगर आगे भेज दो तो एक सौ एक हो गया, एक सौ एक के अंदर तेरह का भाग जाता ही नहीं है, इसका मतलब ये हमारा आंसर हो ही नहीं सकता। आई बात समझ में? इसमें देखो, तेरह पंजे पैंसठ पैंसठ तक चला गया, सात अगर आगे भेज दूँ तो इकहत्तर के अंदर जाता ही नहीं है भाग, हटा लो इसको। आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं, इसको देखो तेरह से, तेरह एकम तेरह चला गया, ठीक है, पाँच आगे भेजो तो तेरह इंटू तीन हो गया थर्टी नाइन, सही है। ग्यारह अगर आगे भेज दूँ, एक सौ ग्यारह में तेरह का भाग जाता ही नहीं, हटा लो इसको भी। तो फिर हमारा आंसर क्या बचा? केवल डी बचा। आपको मतलब कुछ नहीं करना पड़ा इसमें, केवल आपने तो ये लाइन पढ़ी है, तेरह से विभक्त होना चाहिए। तो भाई जो भी हमारा आंसर होगा एटलीस्ट तेरह से तो तेरह का भाग तो जाना चाहिए उसमें। तो केवल डी है जिसके अंदर तेरह का भाग जा रहा है। भाग लगा के देख लो एक बार ताकि कंफर्म रहे। तेरह का भाग जब मैं लगाता हूँ यहाँ पे तो तेरह दूना छब्बीस हो गया, दस अगर आगे भेज दूँ मैं तो इक्यानवे तक चला गया, फिर नौ आगे भेज दूँ तो फिर से इक्यानवे तक चला गया, नाइन्टी वन तक चला गया, बिल्कुल पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है। इसका मतलब डी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, देखो ये कह रहा है हमें कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी जिसे पाँच छः सात आठ से भाग देने पर प्रत्येक दशा में तीन शेष बचे, परंतु नौ से भाग देने पर शून्य शेष बचे। इसका मतलब हमारा जो भी आंसर होगा वो नौ से विभाजित होगा ही होगा। तो आप विभाजित करके देखो नौ से। अब विभाजित भी नहीं करना है, नौ की विभाजकता तो याद होनी चाहिए हर हालत में। क्या होता है, अंकों के योग में नौ का डिवाइड जाना चाहिए। देखो देखो यहाँ पे तो सात और सात चौदह हो गए और ये इक्कीस हो गए। इसको देखो एक बार, यहाँ पर देखें तो ये कितना हो रहा है, ग्यारह और सात कितने हो गए, ग्यारह और सात हो गए अठारह। इसको देखो एक बार यहाँ पर पांच और ये वाला सात कितना हो गया, बारह हो गया। और अगर इसको देखें तो यहाँ पर ये कितना हो रहा है, छह और नौ कितने हो गए, पंद्रह हो गए। ठीक है, अब केवल एक ही संख्या है जिसके अंदर नौ का भाग जा रहा है, कौन है, अठारह। बाकी ना इसमें जा रहा है, ना इसमें जा रहा है, ना इसमें जा रहा है। इसका मतलब क्या होगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो सवाल को। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो अगला सवाल, अगला सवाल फिर से ऐसा ही है। क्या कह रहा है, तेरह से पूर्णतः विभाजित चाहिए। मैं तो पूरा सवाल ही नहीं पढ़ूंगा इसमें, तेरह से विभाजित होना चाहिए। देख लो तेरह से विभाजित कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। तो तेरह दूना छब्बीस हो गया, पांच आगे भेज दो बावन, बिल्कुल डिवाइड जा रहा है। तो यही आंसर है, बाकी चेक ही मत करो। क्यों नहीं चेक कर रहा हूं मैं, क्योंकि छोटी से छोटी संख्या पूछी और ऑप्शन में इससे छोटा तो कुछ है ही नहीं, इससे छोटा तो ऑप्शन में कुछ है ही नहीं। इसका मतलब क्या हो गया, ऑप्शन ए करेक्ट। ठीक है, फास्टेस्ट मेथड है, देख लो, इससे फास्ट नहीं मिलने वाला कहीं। आगे बढ़ते हैं इस पे अगले सवाल पे, फोर्टी फोर। फोर्टी फोर नंबर हमें कह रहा है वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे इन सबसे भाग देने पर एक शेष फल आए। कुछ नहीं करना, इन सब का एलसीएम ले लो और एक जोड़ दो। पहले, पहले वो संख्या निकालो जिसमें सबका भाग जाता है, और उसमें एक जोड़ लो तो अपने आप आपको ऐसी संख्या मिल जाएगी जिसमें इन सब का भाग देने पर एक शेषफल आएगा। तो फटाफट से आठ, नौ, बारह और पंद्रह का आप ले लो एलसीएम। आप ऑप्शन से भी कर सकते हो, आप बाकी आप एलसीएम वाला मेथड तो है ही यहाँ पे हमारे पास। तो चार जब मैंने लिया तो यहाँ पर ये आ गया देखो दो और यहाँ पर ये आ गया तीन, फिर मैंने ले लिया तीन, तो जब तीन लिया तो यहाँ पर आएगा तीन, ये कट गया और ये कितना हो गया पाँच। फिर पाँच दूनी दस और तीन, पाँच दूनी दस इंटू तीन कितना हो गया तीस, डायरेक्टली तीस ही लिख रहा हूँ। तीस इंटू तीन कितना हो गया नब्बे, नब्बे इंटू चार कितना हो गया तीन सौ साठ। तो तीन सौ साठ तो वह संख्या है जिसमें सबका भाग जाएगा, लेकिन ऐसी संख्या चाहिए जिसमें शेषफल एक आया तो आप एक जोड़ दो इसमें, तो कितना हो गया तीन सौ इकसठ हो गया। देख लो अब तीन सौ इकसठ के अंदर आप भाग लगा लो सबका, तो तीन सौ साठ तक चला जाएगा, एक शेषफल आ जाएगा और वही हमारी कंडीशन थी। तो फिर हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? तो I hope guys जो जो सवाल मैंने आपको कराए हैं आपको सारा कुछ समझ में आया है, पसंद भी आया है सारा का सारा कंटेंट। इसी तरीके से हम आगे वाले सवाल भी करेंगे, आप बने रहें, एक एक सवाल को मेरे साथ साथ सॉल्व करते रहें। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Taiyari.